Hello students, welcome back. You are watching EduOnline, a channel for mathematics and computer. आइए कंटिन्यू करते हैं अपना chapter 6 triangles और Exercise 6.2 पर हम इस समय वर्क कर रहे हैं और इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे क्वेश्चन नंबर 3 एंड 4 पर। So the question number 3 is in figure 6.18, ये हमें फिगर दी गई है, L M parallel to C B, L M C B के पैरेलल है और LN CD के पैरेलल है, and we have to prove that AM upon AB, AM upon AB is equal to AN upon AD। तो देखिए एक पार्ट का रेशियो पूरे के साथ है, तो हमें थेल्स ना इस्तेमाल करने के करेंगे, हम क्या करेंगे, इसकी कोरोलरी यूज यहाँ पर करेंगे और इन्हें दोनों को हमें डायरेक्टली इक्वल करना है, लेकिन ये हमें पूरे ट्रायंगल में नहीं आ रही हैं, तो उससे लिए लेकिन हम यहाँ पर देखेंगे कि ए बी सी ये एक ट्रायंगल आपको दिख रहा है, इसमें ये इसके पैरेलल है, तो वहाँ से हम A M upon M B की वैल्यू निकाल सकते हैं, मतलब A M upon A B की वैल्यू इस ए सी के टर्म में, और ऐसे ही A N upon A D की वैल्यू भी ए सी के टर्म में ही हम कैलकुलेट करेंगे और फिर ये आपस में इक्वल हो जाएंगे। In the given figure L M parallel to C B, so by using basic proportional theorem we get, क्या मिलेगा हमें, A M upon A B equal होगा A L upon A C. इस ट्रायंगल में हमने लिया है ए बी सी में क्या लगाई है, कोरोलरी ऑफ थेल्स। ये बी सी के पैरेलल है तो वन पार्ट का रेशियो पूरे के साथ भी इक्वल होता है, वही हमने यहाँ पर यूज किया है। Let this is the equation number 1। Similarly in this triangle A C D, this L N is parallel to C D, L N is parallel to C D, so A N upon A D इस पार्ट का रेशियो पूरे के साथ इक्वल होगा A L upon A C के। Let this is the equation number 2। Now you observe these two equation, इनको ऑब्जर्व करेंगे आप तो देखेंगे इनकी राइट हैंड साइड दोनों की इक्वल है। तो यदि कोई चीज़ किसी एक चीज़ के इक्वल होती हैं, कोई दो थिंग किसी एक के इक्वल हैं तो वो आपस में भी इक्वल होती हैं। तो A M upon M B equal होगा A N upon N D के। From equation 1 and 2 we get A M upon A B is equal to A N upon A D, and this is the thing which we have to prove. यही हमें प्रूव करना था, hence proved. Next number 4, in this DE is parallel to AC and this DF is parallel to AE, and we have to prove that BF upon FE is equal to BE upon EC. इसको थोड़ा देखिए अगर हम, अ, सिंप्लीफाई करें इस फिगर को मैं क्या करता हूँ, अभी केवल मैंने ये DE लाइन यहाँ पर रखी, कौन सी, ये DE, और ये जो AE और जो DF है उनको मैं अभी नहीं ले रहा हूँ। हमें दिया हुआ है ना DE पैरेलल है AC के, तो बस मैंने वही DE और AC लाइन रखता हूँ, बाकी ये लाइन मैंने अभी नहीं रखी। तो देखिए ये लाइन अगर इसके पैरेलल है तो इसमें हम BPT लगा सकते हैं। BPT से हमें क्या मिल जाएगा, आप BD अपॉन AD भी ले सकते हैं और आप BD अपॉन AB भी ले सकते हैं। हमें प्रूव करना है BF upon FE, BF upon FE मतलब पार्ट ही है, equal to BE upon EC। पूरे साइड के साथ नहीं लिया जा रहा है, इसका मतलब ये पार्ट का रेशियो है। तो सिंपल हमें थेल्स थ्योरम यहाँ पर यूज करनी है। So in triangle A B C D E parallel to B, D E parallel to A C, sorry ये बी सी नहीं है, यहाँ पर आपको ए सी लिखना है। बाय यूजिंग थेल्स थ्योरम क्या मिलेगा हमें, B D upon D A, B D upon D A equal होगा B E upon E C के। यहाँ भी देख सकते हैं B D upon D A equal होगा B E upon E C के। Let this is the equation number one. अब अगर हम देखें, अब मैं क्या करता हूँ, ये जो बीच की DE थी मैंने इसको रिमूव कर दिया, AE और DF इन दोनों को रखा जो हमें पैरेलल दी गई थी, DF पैरेलल है AE के। अब ये जो ट्रायंगल बना AEB, अब यदि हम इसमें BPT यूज करते हैं तो हमें क्या मिलेगा, BD upon AD equal होगा BF upon FE के। ये है ना, यहाँ से ABE इतना ट्रायंगल है, ये लाइन इसके पैरेलल है तो इक्वल रेशियो में डिवाइड करेगा, BF upon FE equal होगा FD upon DA. Let this is the equation number two. Now observe these two equations, इनको आप ऑब्जर्व करेंगे तो देखेंगे इन दोनों की जो लेफ्ट हैंड साइड है BD upon DA और यहाँ पर भी क्या है BD upon DA। तो फिर से इक्वेशन नंबर वन और टू से हम क्या कह सकते हैं, इनकी राइट हैंड साइड भी आपस में इक्वल होगी, BE upon EC equal होगा BF upon FE के, और यही हमें यहाँ पर प्रूव करना था। So from equation one and two we get BE upon EC is equal to BF upon FE. तो इस तरह से हम BPT या कन्वर्स ऑफ BPT का यूज़ करने के बाद ये रिलेशन वेरीफाई कर सकते हैं। So in our next video we will discuss over the next two problems of this exercise. उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी, और पसंद आई हो तब वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें। और साथ ही साथ यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप चैनल पर नए हैं, तब आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करने के बाद आप बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें, जिससे कि आपको आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन इंस्टेंटली मिल सकें। So again thanks for watching EduOnline.